ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें। नंबर एक, धनिया, पुदीना और हरी मिर्च को स्टोर करने के लिए, उनकी ताजगी को बनाए रखने के लिए आपको उन्हें थोड़ी देर तक ठंडे पानी में रखना चाहिए। नंबर दो, अपने रसोई के बर्तनों को सफ़ेद करने के लिए नींबू का उपयोग कर सकते हैं। नींबू के रस को बर्तनों पर लगाएँ और चार पाँच मिनट तक छोड़ दें, फिर उन्हें साबुन और पानी से धो लें। नंबर तीन, जब आप तलने के लिए तेल का इस्तेमाल करते हैं तो उसे बाद में पुनः उपयोग करने के लिए ठंडा करें। ऐसा करने से तेल ज़्यादा समय तक स्वादिष्ट बना रहेगा। नंबर चार, सूजी का हलवा बनाते समय अगर पानी की जगह दूध का इस्तेमाल किया जाए तो सूजी का हलवा ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। नंबर पाँच, हलवे के लिए सूजी भूनते समय उसमें एक चम्मच बेसन मिला दें, इससे हलवा ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। नंबर छः, भिंडी का चिपचिपापन दूर करने के लिए उसमें थोड़ा सा नींबू मिला दें, इससे भिंडी का चिपचिपापन बिल्कुल दूर हो जाएगा। नंबर सात, अगर आप दूध से मलाई निकालना चाहते हैं तो इसे अच्छी तरह से उठा लें और फिर ठंडा करके चार से पाँच घंटे के लिए फ्रिज में रख दें। इससे आपकी मलाई बहुत मोटी जमेगी। नंबर आठ, अगर आप घर का पनीर बनाना चाहते हैं तो दूध को नींबू की वजह फिटकरी से फाड़ने से इससे पनीर ज़्यादा मात्रा में बनकर तैयार होगा। नंबर नौ, हरी मिर्च की डंडी तोड़कर फ्रिज में रखने से हरी मिर्च ज़्यादा समय तक ताज़ी रहती हैं। नंबर दस, आम का अचार बनाते समय इसमें थोड़ा सा गुड़ मिला दें, इससे आम का अचार ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। नंबर ग्यारह, गुड़ की चाशनी बनाते समय अगर कढ़ाई में पहले से थोड़ा सा तेल यानी लगा दें तो चाशनी कढ़ाई में चिपकेगी नहीं। नंबर बारह, दही जमाने के लिए अगर घर में जामुन ना हो तो हरी मिर्च की चार पाँच डंडी तोड़कर डालने से दही जम जाती है। नंबर तेरह, समोसों को ज़्यादा क्रिस्पी बनाने के लिए समोसे का आटा बनाते समय इसमें थोड़ा सा चावल का आटा भी मिला दें। नंबर चौदह, गुलाब जामुन को रसीला और मुलायम बनाने के लिए पनीर या छेना का प्रयोग करें, इससे गुलाब जामुन रसीले और स्वादिष्ट बनेंगे। नंबर पंद्रह, उड़द की दाल बनाते समय इसमें थोड़ी सी सूजी बना लें, इससे उड़द की दाल ज़्यादा स्वादिष्ट और कुरकुरी बनेगी। नंबर सोलह, अगर सब्जी जल जाए तो इसमें थोड़ा सा दो चम्मच दही मिला दें, इससे जले हुए का टेस्ट नहीं आए।
नंबर सत्रह, मक्खन बनाते वक्त एक चम्मच नमक या मिश्री डालकर फेंटें तो मक्खन ज़्यादा मात्रा में और जल्दी निकलता है। नंबर अट्ठारह, दही वाली ग्रेवी की सब्जियों में नमक उबाल आने के बाद डालें, इससे दही फटेगी नहीं। साथ ही ग्रेवी को मध्यम आंच पर पकाएँ, इससे ग्रेवी भी स्वादिष्ट बनेगी। नंबर उन्नीस, करी पत्तों को धोकर साफ़ कर लीजिए, फिर थोड़ा तेल में फ्राई करके रख दें किसी एयर टाइट डब्बे में। जब तड़का देना हो बस डाल दें और स्टोर करें। नंबर बीस, दाल और चावल को धोते वक्त उसका पानी एक बर्तन में रख लें और पानी को अपने घर में लगे करी पत्ते के पौधे में डालें। करी पत्ते की खुशबू बढ़ जाएगी। साथ ही आलू उबालते वक्त इसका पानी ना फेंकें, इसमें पोषक तत्व हैं, इसका पानी आप पौधों में डाल सकते हैं। नंबर इक्कीस, वैसे तो चॉपिंग बोर्ड की नियमित रूप से सफाई ज़रूरी है, लेकिन बरसात में इसकी सफाई और अधिक ज़रूरी हो जाती है। ऐसे मौसम में चॉपिंग बोर्ड को नींबू और बेकिंग सोडा के साथ सफाई करें ताकि उस पर मौजूद सभी कीटाणु निकल जाएं। सो फ्रेंड्स, ये थी रसोई घर से कुछ संबंधित जानकारी। आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा। और अगर चैनल पे नए आए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं एक ऐसी ही अच्छी जानकारी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।